नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो आज की जो हमारी क्लास है वो होने वाली है आपकी कैलकुलेशन, और कैलकुलेशन में जो हम करना सिखाएंगे आपको वो सिखाएंगे आपको मल्टीप्लिकेशन, यानी कि आपका गुणा। दोस्तों क्या होती है कि आपकी जो कैलकुलेशन होती है वो आपकी थोड़ी अच्छी होती है, आपकी जो कैलकुलेशन थोड़ी अच्छी होती है तो कोई भी क्वेश्चन होता है उसका आंसर जो आप जल्दी से जो है निकाल सकते हैं। क्योंकि दोस्तों एग्जाम में जो आपके पास समय जो होता है वो बहुत ही कम होता है, कम समय में आपको क्वेश्चन जो आपको सॉल्व करने होते हैं। और दोस्तों आपकी जो कैलकुलेशन जैसे कि आपका जो मल्टीप्लाई होता है, यानी कि आप जिसको क्या कहते हैं आपका गुणा, ये जो क्या होता है दोस्तों आपका मल्टीप्लीकेशन, ये जो गुणा, ये जो आपको किसी भी दो संख्या का कैसे जो आप जल्दी से जल्दी कर सकते हैं वो आज की आपकी क्लास में मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि आपको यहाँ पर जो दिया जाए, जो आपका बताइए कि छियासी इंटू आपका पिचहत्तर है जो दोस्तों बताइए कितना होगा। जैसे कि आपको दे दे छब्बीस, छब्बीस इंटू पैंतालीस, बताइए कि इसका जो मल्टीप्लाई होगा वो आपका कितना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर दे दे चौबीस इंटू आपका पिचासी, बताइए कि इसका जो आपका मल्टीप्लाई कैसे होगा। दोस्तों क्या होता है कि जो आपका पुराना जो तरीका क्या होता है, आप इसका इसमें गुणा करोगे, फिर इसमें करोगे, उसके बाद आपका मल्टीप्लाई करेंगे, उसके अलावा इसमें गुणा करेंगे, फिर आपका इसमें गुणा करेंगे। हालांकि प्रोसेस बढ़िया है, क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, लेकिन दोस्तों ये जो प्रोसेस है वो काफ़ी लंबा हो जाता है। तो आपको क्या करना होता है कम समय में, तो इसके लिए आपका जो ट्रिक क्या होती है दोस्तों, हम जो इसको ट्रिक से पढ़ेंगे और ट्रिक्स बहुत ही आपकी अच्छी है, वो आपकी काम करती है। ऐसा नहीं है कि आपकी ट्रिक जो आपकी ख़राब हो। जैसे कि दोस्तों आपको कोई भी सपोज करो, मैं यहाँ पर आपको छोटा एग्जाम्पल लेकर के ही बता देता हूँ। जैसे कि आपका कोई भी संख्या हो सोलह इंटू बारह, दोस्तों इसका आप कुछ ही चंद सेकंडों में आपको गुणा करने के लिए मैं बोलूँ तो आप कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो इसको आप ऐसे ना लिखकर आपको कैसे लिखना है, इसको आपको सोलह और इंटू आपका बारह, यानी इसका आपको गुणा करना है। तो सबसे पहले जो आपको काम करना होता है वो करना होता है जो आपका छः है और आपका दो है, इन दोनों का आपको क्या करना है, गुणा करना है। छः दूनी बारह, बारह का होगा दोस्तों आपका दो, हासिल का एक। उसके अलावा ये जो आपका क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, यानी कि छः एकम छः, दो एकम दो, तो छः एकम छः, दो एकम दो, छः और दो आठ और एक दोस्तों आपका नौ, और यहाँ पर जो है इनका आपस में गुणा कर देना है, एक एकम एक, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कितना होगा, एक सौ बानवे। अब दोस्तों ये जो प्रक्रिया आपको थोड़ी ज़्यादा डिफिकल्ट लग रही होगी, जब आप प्रैक्टिस करेंगे इस पर तो बहुत ही कम समय में आप क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। जैसे कि मैं आपसे यहाँ पर बोलूँ कि बताइए कि आपका कोई भी आपका बयासी, बयासी इंटू आपका कितना है दोस्तों, यहाँ पर हो सकता है आपका ये जो आपका पैंसठ, ये जो आपका बताइए इसका गुणा करिए। तो मैंने आपको तरीका बताया था, इसको आप ऐसे ना लिखकर कैसे लिखें आपका दोस्तों आपका बयासी इंटू आपका पैंसठ। अब जो आपको क्या करना हुआ, लास्ट के दो अंक आपको आपस में गुणा करने हैं, पाँच दूनी दस, दस की जीरो हासिल का एक, अब जो आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, यानी छः दूनी कितना होगा बारह और आठ पंजे चालीस, चालीस और आपका बारह कितना होगा आपका बावन, बावन और एक जो हो जाएगा तिरपन का तीन हासिल का पाँच, इनका आपस में गुणा करना है। आठ छः अड़तालीस और पाँच कितना हो जाएगा दोस्तों आपका तिरपन, यानी अड़तालीस और पाँच हो जाएगा दोस्तों तिरपन। तो इसका जो सही आंसर होगा, करेक्ट आंसर वो कितना होगा गाइज, वो आपका इतना होगा। दोस्तों ट्रिक बहुत अच्छी है। अब जो मैं यहाँ पर जो है ये जो आपका कोई और संख्या हो सकती है, जैसे कि आपका संख्या हो दोस्तों आपका तिरसठ इंटू आपका चौवालीस, तिरसठ इंटू चौवालीस, ये जो आपको ऐसे गुणा करना हो तो इसको ऐसे ना लिखकर कैसे लिखना हो आपको, ये जो आपका तिरसठ इंटू अब में आपका चौवालीस बटे में ये जो आपका चार तीय इन दोनों का आपस में गुणा चार तीय बारह का दो हासिल का एक। अब जो इसका इसमें गुणा इसका इसमें, यानी चार तीय बारह और छः चौके चौबीस, बारह और चौबीस कितना हो जाएगा आपका छत्तीस, और एक ये जो आपका हासिल का कितना हो जाएगा आपका सैंतीस, सैंतीस का सात हासिल का कितना बचेगा तीन, और ये जो आपका इसमें गुणा कर देना इसमें और इसमें छः चौके चौबीस और तीन कितना हो जाएगा दोस्तों आपका सत्ताईस। तो इसका जो आंसर निकल करके आएगा वो कितना आएगा, वो आपका सत्ताईस बहत्तर। दोस्तों आप बिल्कुल जो समझ पा रहे होंगे, अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो चलिए मैं यहाँ पर आपको बताऊं। जैसे कि गाइस आपका यहाँ पर जो कोई भी संख्या है, सपोज करो आपकी ये जो आपकी चौंतीस, चौंतीस इंटू आपका पैंसठ आपको करना हो, इसमें आपको गुणा करना हो, ये यानी कि आपको चौंतीस का गुणा कितने में करना है आपको पैंसठ में। तो सबसे पहले ये जो लास्ट के अंक होते हैं दोनों का आपस में गुणा करना होता है। पाँच चौके बीस, बीस का जीरो हासिल का दो। अब जो आपको ये छः का चार में गुणा और तीन का आपको पाँच में गुणा, यानी क्रॉस मल्टीप्लाई, तो छः चौके कितना होगा आपका चौबीस, पाँच तीय कितना होगा आपका पंद्रह, तो ये जो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा आपका उनतालीस, उनतालीस और एक आपका दो आपका ये यानी चालीस और इकतालीस, इकतालीस का एक हासिल का चार। और ये जो आपका आपस में इनका दोनों का गुणा करना है, यानी छः तीय अठारह, अठारह और चार कितना होगा दोस्तों आपका बाईस, तो बाईस सौ दस जो आपका इसका आंसर जो निकल करके आएगा किसका, चौंतीस इंटू पैंसठ। तो दोस्तों ये जो आपकी कुछ इस प्रकार से ट्रिक्स होती है, मैं चाहूँगा कि आप बिल्कुल जो इसको समझ पा रहे होंगे। तो चलिए एक लास्ट और एग्जाम्पल आपको देकर बता देता हूँ। जैसे कि आपकी यहाँ पर जो है संख्या हो आपकी दोस्तों कितनी, ये जो आपकी संख्या हो यहाँ पर अट्ठावन। दोस्तों ये जो आपकी अट्ठावन संख्या है इसका आपको बाईस से गुणा करने के लिए बोले तो आपको सबसे पहले क्या करना है मैं आपको बताऊं। ये जो आपकी अट्ठावन गुणा आपका कितना दोस्तों आपका बाईस, तो इन दोनों का गुणा आठ दूनी सोलह की छः दोस्तों हासिल की एक, इसका इसमें गुणा इसका इसमें, आठ दूनी कितना सोलह, पाँच दूनी दस, दस और सोलह छब्बीस और एक सत्ताईस, सत्ताईस का सात हासिल का दो, पाँच दूनी दस और दो कितना हो जाएगा दोस्तों आपका बारह, बारह सौ छिहत्तर जो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो दोस्तों वो निकल करके आएगा। मैं चाहूँगा कि ये जो आपके 2 digit multiplication यानी कि दो अंक का गुणा करना आपको समझ में आ गया होगा। अगर आ गया हो तो हमारी जो क्लास को लाइक जरूर करें। इस पर हम ऐसी क्लास अपलोड करते रहते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।